नमस्ते, स्वागत है आपका हमारे Newtrickwithdd channel में। चलिए शुरू करते हैं Uptet 2019 ka pepar 1। ये हमारा पेपर 1 है 2019 का और सेट नंबर बी है। आज की इस वीडियो में हम देखेंगे सीडीपी मतलब जो बाल विकास के क्वेश्चन आंसर है वो किस प्रकार के आए हुए हैं और इसकी जो नेक्स्ट वीडियो आएगी उसमें हम इसी के जो हमारे बच गए हैं जैसे कि हिंदी, संस्कृत, गणित और जो पर्यावरण है, इन सभी को हम नेक्स्ट वीडियो में कवर करेंगे। आज की वीडियो में हम देखेंगे कि बाल विकास के जो क्वेश्चन आंसर हैं वो कहाँ-कहाँ से और कैसे आए हैं। तो चलिए देखते हैं कि बाल विकास के जो क्वेश्चन आंसर है वो किस प्रकार के हैं। तो इसमें सबसे पहला क्वेश्चन है हमारा बाल विकास एवं शिक्षण विधि में कि यदि शिक्षक कक्षा में एक छात्र को समस्यात्मक बालक के रूप में पाता है तो उसे क्या करना चाहिए। अगर एक शिक्षक क्या है कक्षा में एक छात्र को कैसा देखता है, समस्यात्मक बालक के रूप में पाता है, तो उसे क्या करना चाहिए। उसे तत्काल घर भेज देना चाहिए या फिर बच्चे को नज़रअंदाज कर देना चाहिए या बच्चे को दंड देना चाहिए या फिर बच्चे को परामर्श देना चाहिए। आंसर यहाँ हो जाएगा हमारा बच्चे को परामर्श देना चाहिए। तो जब भी शिक्षक के सामने क्या है समस्यात्मक बालक आए तो उसे क्या है परामर्श देना चाहिए, बच्चे को सलाह देना चाहिए, तभी जो समस्यात्मक बालक की जो समस्या है वो सॉल्व हो सकेगी। नेक्स्ट है पाठ्य सहगामी क्रियाएं मुख्यतः संबंधित है। तो किससे है पाठ्य सहगामी क्रियाएं, किससे संबंधित मानी जाती हैं? छात्रों के मानसिक विकास से, छात्रों के सर्वांगीण विकास से, शैक्षिक संस्थानों के विकास से या फिर छात्रों के वृत्तिक विकास से। आंसर यहाँ हो जाएगा हमारा छात्रों के सर्वांगीण विकास से। तो जो पाठ्य सहगामी क्रियाएं होती हैं वो मुख्य रूप से जो संबंधित होती हैं वो होती हैं छात्रों के सर्वांगीण विकास से। नेक्स्ट है निम्न में से किसने अधिगम सिद्धांत का प्रतिपादन नहीं किया है। तो यहाँ तीन लोग ऐसे हैं जिन्होंने अधिगम सिद्धांत दिया है, लेकिन एक ऐसे हैं जिन्होंने अधिगम का सिद्धांत नहीं दिया है। तो आपको नहीं वाला बताना है कि इसमें से ऐसे कौन है जिन्होंने अधिगम का सिद्धांत नहीं दिया है। तो इसमें सबसे पहला है हमारा थार्नडाइक, स्किनर, कोहलर या फिर बी एस ब्लूम। तो क्या होगा आंसर?
आंसर यहाँ हो जाएगा हमारा बी एस ब्लूम। इन्होंने अधिगम का सिद्धांत प्रतिपादित नहीं किया था, जबकि जो हमारे थार्नडाइक है, स्किनर है और कोहलर है, इन्होंने था इन्होंने क्या है, अधिगम का सिद्धांत दिया था, लेकिन जो बी एस ब्लूम है इन्होंने अधिगम का सिद्धांत प्रतिपादित नहीं किया था। तो इसलिए आंसर हमारा यहाँ हो जाएगा बी एस ब्लूम। नेक्स्ट है, शिक्षा में अवरोधन का तात्पर्य है। तो अवरोधन मतलब रुकावट का क्या तात्पर्य है? शिक्षा में रुकावट का क्या तात्पर्य है? किसी बालक का एक वर्ष से अधिक समय तक एक ही कक्षा में रहना, या फिर बालक का विद्यालय न जाना, या बालक का विद्यालय में प्रवेश न लेना, या फिर बालक द्वारा विद्यालय छोड़ देना। आंसर यहाँ हमारा हो जाएगा फर्स्ट, किसी बालक का एक वर्ष से अधिक समय तक एक ही कक्षा में रहना क्या होता है? शिक्षा में अवरोधन का तात्पर्य माना जाता है। तो अगर आप किसी भी बालक को अगर एक वर्ष से अधिक समय तक एक ही कक्षा में रखोगे तो वो उसके लिए क्या है, रुकावट का कार्य करेगा। तो इसीलिए कभी भी किसी भी बालक को एक से अधिक वर्ष तक एक ही कक्षा में नहीं रहना चाहिए। नेक्स्ट है, निम्न में से किस कौशल में पूर्व ज्ञान का परीक्षण आता है? प्रदर्शन कौशल में, प्रस्तावना कौशल में, उद्दीपन परिवर्तन कौशल में, या फिर समापन कौशल में। आंसर यहाँ हो जाएगा हमारा प्रस्तावना कौशल में। तो प्रस्तावना कौशल में क्या है, पूर्व ज्ञान का परीक्षण जो है वो काम में आता है। जैसे कि जो प्रस्तावना क्वेश्चन होते हैं इसमें हम बालक के पूर्व ज्ञान का परीक्षण करते हैं कि बालक को अभी कितना ज्ञान है। जो भी टॉपिक हम पढ़ाते हैं उस टॉपिक से रिलेटेड बालक को पहले से कितनी जानकारी रखता है वो बालक, उसकी परख हम कहाँ करते हैं, उसकी जांच हम कहाँ करते हैं, तो उसकी जांच हम करते हैं प्रस्तावना क्वेश्चन से। तो इसीलिए आंसर यहाँ हमारा हो जाएगा बी नंबर, प्रस्तावना कौशल। नेक्स्ट है, निम्न में से किस सिद्धांत को पुनर्बलन का सिद्धांत भी कहते हैं? तो क्रिया प्रसूत अनुबंधन सिद्धांत को, उद्दीपक अनुक्रिया सिद्धांत को, शास्त्रीय अनुबंधन सिद्धांत को, या फिर सूच के सिद्धांत को।
आंसर यहाँ हो जाएगा हमारा फर्स्ट, क्रिया प्रसूत अनुबंधन सिद्धांत को ही पुनर्बलन का सिद्धांत भी कहते हैं, जो कि बी एफ स्किनर ने दिया था। नेक्स्ट है, निम्न में से कौन सी अवस्था ब्रूनर के संज्ञानात्मक विकास का अंग नहीं है? क्रियात्मक अवस्था, प्रतिबिंबात्मक अवस्था, आंतःप्रज्ञ अवस्था या फिर संकेतात्मक अवस्था। तो आंसर यहाँ हो जाएगा हमारा आंतःप्रज्ञ अवस्था। ये ब्रूनर के संज्ञानात्मक विकास का अंग नहीं माना जाता है। और जो ब्रूनर के संज्ञानात्मक विकास का अंग माना जाता है वो है हमारा क्रियात्मक अवस्था, मतलब क्रिया के द्वारा बालक क्या है, अपने ज्ञान का विकास कर सकता है। और प्रतिबिंबात्मक का मतलब है प्रतिबिंबों के माध्यम से भी बालक क्या है, अपने ज्ञान का विकास कर सकता है। नेक्स्ट यहाँ क्या है, संकेतों के माध्यम से। तो संकेतों के माध्यम से भी एक बालक क्या है, अपने ज्ञान का विकास करता है। तो यहाँ हमसे नहीं वाला पूछा था, तो इसीलिए हमारा यहाँ आंसर क्या हो जाएगा, आंसर हमारा यहाँ थर्ड वाला हो जाएगा कि आंतःप्रज्ञ अवस्था। नेक्स्ट है, मॉरिसन ने बोध स्तर के शिक्षण प्रतिमान में पांच पदों का वर्णन किया है। वे हैं प्रस्तुतिकरण, खोज, संगठन या फिर व्यवस्था, आत्मीकरण, वाचन या फिर अभिव्यक्तिकरण। तो इसमें से आपको बताना है कि फर्स्ट होगा कि सेकंड, थर्ड या फिर फोर्थ। आंसर यहाँ हो जाएगा हमारा सेकंड, कि सबसे पहले वाला क्या है, खोज करेगा, इसके बाद क्या करेगा, उसकी प्रस्तुतिकरण करेगा और फिर करेगा क्या, उसे आत्मीकरण मतलब आत्मसात करेगा और फिर आत्मसात करने के बाद क्या है, वो संगठन करेगा या फिर उसकी व्यवस्था बनाएगा और फिर अंत में वो करेगा क्या, उसका वाचन। तो इस तरह से मॉरिसन ने क्या है, जो पांच पद बताए थे तो उनका क्रम इस तरीके से माना जाएगा कि सबसे पहले कोई भी बालक होता है तो वो खोज करता है, फिर इसके बाद प्रस्तुतिकरण करेगा, प्रस्तुतिकरण कर लेने के बाद आत्मीकरण करेगा, आत्मीकरण कर लेने के बाद उसे संगठन करेगा मतलब इकट्ठा करेगा, मतलब कि व्यवस्था बनाएगा उसकी, और फिर करेगा अंत में वाचन या फिर अभिव्यक्तिकरण। नेक्स्ट है, निम्न में से कौन सा संज्ञानात्मक क्षेत्र से संबंधित नहीं है? तो ज्ञान, अनुप्रयोग, अनुमूल्यन या फिर बोध। तो आपको बताना है कि संज्ञानात्मक क्षेत्र से संबंधित नहीं है।
आंसर यहाँ हो जाएगा हमारा थर्ड, अनुमूल्यन जो है संज्ञानात्मक क्षेत्र से संबंधित नहीं है। नेक्स्ट है, निम्न में से कौन सा अधिगम का वक्र नहीं है? उन्नतोदर, मिश्रित, नतोदर या फिर लंबवत। आंसर यहाँ हो जाएगा हमारा लंबवत। जो लंबवत होता है वो अधिगम का वक्र नहीं माना जाता है, जबकि जो हमारा उन्नतोदर है, मिश्रित है और नतोदर है, ये तीनों ही अधिगम के वक्र माने जाते हैं, लेकिन लंबवत अधिगम का वक्र नहीं है। नेक्स्ट है, व्यवहार के कारण व्यवहार में परिवर्तन ही अधिगम है, यह किसने कहा? क्रो एंड क्रो ने, गिलफर्ड ने, वुडवर्थ ने या स्किनर ने? आंसर यहाँ हो जाएगा हमारा गिलफर्ड। गिलफर्ड ने ही कहा था कि व्यवहार के कारण व्यवहार में परिवर्तन ही अधिगम है। नेक्स्ट है, सूची ए तथा सूची बी को सुमेलित कीजिए। तो सूची ए में आपके जैसे कि ब्रूनर है, आसुबेल, ग्लेजर और गार्डन है। तो आपको इन सभी को क्या है, इन सबसे मिलान करना है। तो क्या होगा आंसर? आंसर यहाँ हो जाएगा हमारा थर्ड। सबसे पहले जो हमारे ब्रूनर है, ब्रूनर क्या है? तो ब्रूनर संप्रत्यय उपलब्धि शिक्षण प्रतिमान के रूप में माने जाते हैं। आसुबेल को हम किससे मिलाएंगे? तो आसुबेल को हम मिलाएंगे कि अग्रिम संगठन शिक्षण प्रतिमान से। फिर इसके बाद ग्लेजर, ग्लेजर को हम मिलाएंगे बुनियादी शिक्षण प्रतिमान से। और नेक्स्ट है गार्डन, तो गार्डन को हम मिलाएंगे साइनेक्टिक्स शिक्षण प्रतिमान से। तो इस तरीके से आंसर हमारा हो जाएगा यहाँ थर्ड। नेक्स्ट है, समस्या समाधान का प्रथम चरण है। तो परिकल्पना का निर्माण है, समस्या की पहचान है, आंकड़ा संग्रह संग्रहण है या फिर परिकल्पना का परीक्षण है। आंसर यहाँ हो जाएगा हमारा सेकंड, समस्या की पहचान। तो समस्या समाधान का जो प्रथम चरण है वो क्या होता है कि सबसे पहले समस्या की पहचान करनी रहती है। तो यही आपका क्या है, प्रथम चरण माना जाता है। नेक्स्ट है, बालकों का अधिगम सर्वाधिक प्रभावशाली होगा। कब होगा? जब शिक्षक अधिगम प्रक्रिया में आगे होकर बालकों को निष्क्रिय रखेगा। सेकंड है, बालकों का संज्ञानात्मक, भावात्मक तथा मनोचालक पक्षों का विकास होगा।
या थर्ड है, पढ़ने लिखने एवं गणितीय कुशलताओं पर ही बल होगा, या फिर शिक्षण व्यवस्था एकाधिकारवादी होगी। तो आंसर यहाँ क्या हो जाएगा? आंसर यहाँ हो जाएगा हमारा सेकंड, कि बालकों का संज्ञानात्मक, भावात्मक तथा मनोचालक पक्षों का विकास होगा। नेक्स्ट है, स्मृति स्तर एवं बोध स्तर के शिक्षण प्रतिमान की संरचना में कौन सा सोपान उभयनिष्ठ है? तैयारी, अन्वेषण, सामान्यीकरण या फिर प्रस्तुतिकरण। तो स्मृति स्तर एवं बोध स्तर के शिक्षण प्रतिमान की संरचना में कौन सा सोपान है ऐसा जो उभयनिष्ठ हो? आंसर यहाँ हो जाएगा हमारा फोर्थ, प्रस्तुतिकरण। नेक्स्ट है, मानव विकास का प्रारंभ होता है तो शैशवावस्था से, पूर्व बाल्यावस्था से, गर्भावस्था से या उत्तर बाल्यावस्था से। आंसर यहाँ हो जाएगा हमारा गर्भावस्था से। तो मानव विकास का प्रारंभ कब से शुरू हो जाता है? तो मानव का जो विकास है वो शुरू हो जाता है गर्भावस्था से ही। नेक्स्ट है, द कंडीशंस ऑफ लर्निंग पुस्तक के लेखक हैं I P Pavlov, B F Skinner, E L Thorndike या फिर आर एम गैने। तो द कंडीशन ऑफ लर्निंग जो पुस्तक है उसके लेखक कौन है? आंसर यहाँ हो जाएगा हमारा फोर्थ, आर एम गैने। जो आर एम गैने हैं इन्होंने ही द कंडीशन ऑफ लर्निंग पुस्तक जो है लिखी थी। नेक्स्ट है, किशोरावस्था बड़े संघर्ष, तनाव, हमला व विरोध की अवस्था है। यह कथन किसका है? क्रो एंड क्रो का है, स्टैनले हॉल का है, जरसील्ड का है या फिर सिम्पसन का है? आंसर यहाँ हो जाएगा हमारा स्टैनले हॉल। दूसरा आंसर एकदम सही हो जाएगा। नेक्स्ट है, सूक्ष्म शिक्षण के भारतीय प्रतिमान में कुल कितना समय लगता है? तीस मिनट, चालीस मिनट, छत्तीस मिनट या पैंतालीस मिनट। तो आंसर यहाँ हो जाएगा हमारा छत्तीस मिनट। सूक्ष्म शिक्षण के भारतीय प्रतिमान में जो समय लगता है वो लगता है छत्तीस मिनट का। नेक्स्ट है, सीखने का पठार सीखने की प्रक्रिया के मुख्य अभिलक्षण है जो उस स्थिति को प्रकट करते हैं जिसमें सीखने का प्रतिफल में कोई उन्नति नहीं होती। तो यह कथन आपको बताना है कि किसका है, स्किनर का है, हालिंगवर्थ का है, गेट्स व अन्य का है, या फिर रॉस का है। आंसर यहाँ हो जाएगा हमारा रॉस, फोर्थ नंबर सही हो जाएगा। नेक्स्ट है, स्तंभ आ तथा स्तंभ बा को सुमेलित कीजिए। तो एनिमल इंटेलिजेंसी ये आपको बताना है किसने लिखी है, पुनर्बलन की अनुसूची ये किसने दी है, सार्वगर्भिता का नियम ये किसने दिया है, और अनुकूलन की बात किसने की है। तो यहाँ आपको बताना है कि आपका फर्स्ट होगा सही, सेकंड, थर्ड या फिर फोर्थ। आंसर यहाँ हो जाएगा हमारा फर्स्ट। तो जो एनिमल इंटेलिजेंस है ये थॉर्नडाइक ने लिखी थी। फिर इसके बाद पुनर्बलन की अनुसूची ये दी थी आपकी वी एफ स्किनर ने। और जो नेक्स्ट है सार्वगर्भिता का नियम ये दिया था किसने, ये गेस्टाल्टवादियों ने दिया था। नेक्स्ट है आपका अनुकूलन। तो अनुकूलन की बात करते हैं कौन, पियाजे। तो इस तरह से आंसर हमारा क्या हो जाएगा, आंसर हमारा यहाँ फर्स्ट नंबर सही हो जाएगा। नेक्स्ट है, विकास कभी न समाप्त होने वाली प्रक्रिया है। यह कथन विकास के किस सिद्धांत से संबंधित है? तो निरंतरता का सिद्धांत से है, एकीकरण का सिद्धांत से, अंतःक्रिया का सिद्धांत से, या फिर अंतः संबंध के सिद्धांत से। आंसर यहाँ हो जाएगा हमारा फर्स्ट, निरंतरता के सिद्धांत से, क्योंकि यहाँ निरंतरता का मतलब ही होता है कि जो हमेशा चलता रहे, जो कभी ना रोके, वही होता है आपका निरंतरता। तो यहाँ क्या बोला था कि विकास कभी ना समाप्त होने वाली प्रक्रिया है, तो इसलिए ये जो है वो किस सिद्धांत से संबंधित माना जाएगा, तो वो माना जाएगा हमारा निरंतरता के सिद्धांत से संबंधित। नेक्स्ट है, संविधान के किस संशोधन से शिक्षा एक मौलिक अधिकार बन गया है? बाईसवें संशोधन से, पच्चीसवें संशोधन से, छियासीवें संशोधन से, बावनवें संशोधन से। तो आंसर यहाँ हो जाएगा हमारा क्या, थर्ड नंबर, जो छियासीवें संशोधन है उसी संशोधन से ही क्या है, शिक्षा एक मौलिक अधिकार बन गई है। नेक्स्ट है, अभिप्रेरणा के मूल प्रवृत्ति सिद्धांत के प्रतिपादक थे William James, Abraham Maslow, McDougall या फिर सिम्पसन।
आंसर यहाँ हो जाएगा हमारा थर्ड। जो मैकडूगल थे इन्होंने ही क्या है, अभिप्रेरणा के मूल प्रवृत्ति सिद्धांत का प्रतिपादन किया था। और जो मूल प्रवृत्ति बताई थी वो चौदह प्रकार के मूल प्रवृत्तियों के बारे में बताया था। तो मैकडूगल के बारे में याद रखना आप कि जो इन्होंने मूल प्रवृत्ति बताई थी वो कितनी बताई थी, चौदह प्रकार की बताई थी। नेक्स्ट है, विकास की किस अवस्था को कोल तथा ब्रूस ने संवेगात्मक विकास का अनोखा काल कहा है? तो किसने कहा है अनोखा काल कहा है? कौन सी अवस्था को? किशोरावस्था को, बाल्यावस्था को, शैशवावस्था को या फिर प्रौढ़ावस्था को? आंसर यहाँ हो जाएगा हमारे यहाँ सेकंड। जो बाल्यावस्था है इसी को ही कोल तथा ब्रूस ने संवेगात्मक विकास का अनोखा काल कहा है। नेक्स्ट है, किसने बहुविमात्मक प्रज्ञा का प्रत्यय दिया? गार्डनर ने, स्पीयरमैन ने, गोलमैन ने या फिर जॉन मेयर ने? तो किसने बहुविमात्मक प्रज्ञा का प्रत्यय दिया है? आंसर यहाँ हो जाएगा हमारा क्या, फर्स्ट। गार्डनर जो है इन्होंने बहुविमात्मक प्रज्ञा का प्रत्यय दिया है। नेक्स्ट है, डिसलेक्सिया में यह करने में कठिनाई होती है। तो डिसलेक्सिया किसी को अगर हो जाता है तो किस काम करने में क्या है व्यक्ति को कठिनाई होती है? बोलने में, व्यक्त करने में, पढ़ने में या फिर खड़े होने में? तो आंसर यहाँ हो जाएगा हमारा यहाँ थर्ड, पढ़ने में। तो जिसे डिसलेक्सिया हो जाता है उससे क्या है, पढ़ने में कठिनाई जाती है। तो इसे हम एक ट्रिक के द्वारा भी याद रख सकते हैं। तो देखिए क्या है आपका डिसलेक्सिया और पढ़ना। तो डिसलेक्सिया मतलब लय के साथ में पढ़ना चाहिए। डिसलेक्सिया मतलब लय के साथ में क्या है, पढ़ना चाहिए। तो इस तरह से इसे आप याद रख सकते हैं। नेक्स्ट है, निम्न में से क्या समावेशी कक्षा में शिक्षक की भूमिका नहीं है? तो शिक्षक को सीखने में अक्षम को अतिरिक्त समय देना चाहिए, या फिर शिक्षक को निःशक्त बच्चों पर ध्यान नहीं देना चाहिए, या फिर बच्चे की आवश्यकता के अनुरूप बैठने की पर्याप्त व्यवस्था करनी चाहिए, या फिर शिक्षक को बच्चों को प्रोत्साहित करना चाहिए। तो ध्यान देना, यहाँ यहाँ आपसे नहीं वाला पूछा है तो आपको नहीं के अकॉर्डिंग ही यहाँ आपको आंसर देना है। तो आंसर यहाँ हो जाएगा हमारा यहाँ सेकंड वाला कि जो शिक्षक को निःशक्त बच्चों पर ध्यान नहीं देना चाहिए। नेक्स्ट है, कक्षा में छात्रों को प्रश्न पूछने के लिए, कक्षा में छात्रों को प्रश्न पूछने के लिए अनुमति नहीं देना चाहिए, प्रेरित करना चाहिए, हतोत्साहित करना चाहिए या फिर रोक देना चाहिए। तो आंसर यहाँ हो जाएगा हमारा यहाँ सेकंड, प्रेरित करना चाहिए। तो जब भी कक्षा में छात्र क्या है प्रश्न पूछने के लिए तैयार होता है तो उसे हमेशा प्रेरित करना चाहिए, मोटिवेट करना चाहिए कि हाँ प्रश्न पूछो, कौन सा प्रश्न आपको पूछना है। नेक्स्ट है, बच्चे की वृद्धि मुख्यतः संबंधित है। तो जो बच्चे की वृद्धि है वो किससे संबंधित है? नैतिक विकास से, सामाजिक विकास से, शारीरिक विकास से या फिर भावात्मक विकास से। तो आंसर यहाँ हो जाएगा हमारा थर्ड, शारीरिक विकास से। तो एक बच्चे की जो वृद्धि होती है वो हमेशा उसके शारीरिक विकास से जुड़ी हुई मानी जाती है। तो अगर आपको हमारी वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक करें, अपने दोस्तों के साथ में इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें और हाँ, कमेंट बॉक्स में हमें अपनी राय ज़रूर दें कि ये वीडियो आपको कैसी लगी। धन्यवाद।